Hi friends, welcome to Rahul Sharma vlog. मैं हूं आपका बिजनेस दोस्त Rahul Sharma और दोस्तों आज की वीडियो में एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाला हूं जो इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा बिकता है और आप इस छोटे से प्रोडक्ट से करोड़ों रुपए की कंपनी भी बना सकते हो। बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो इस प्रोडक्ट को बेच के करोड़ों रुपए कमा रही हैं, लेकिन लोगों को क्या लगता है कि यार ऑलरेडी मार्केट में इतनी कंपनीज हैं तो मैं इस बिजनेस में कैसे एंटर कर सकता हूं। देखो, हर एक बिजनेस में आप कुछ ना कुछ यूनिक करके उसको एक बड़ी कंपनी में कन्वर्ट कर सकते हो। आपने देखा होगा चाय के बिजनेस में, मोमोज के बिजनेस में लोगों ने बड़ी बड़ी कंपनीज बनाई है सिर्फ एक प्रोडक्ट के बेस पे। सो आज के वीडियो में बात करने वाला हूं समोसे के बारे में, और समोसे का बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जिसके दम पे लोगों ने करोड़ों की कंपनी ऑलरेडी बनाई है। और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इस बिजनेस को छोटे से लेकर आप बड़ी कंपनी तक का सफर कैसे तय कर सकते हैं, कैसे आप अलग-अलग तरीके के अलग-अलग वैरायटी के वेज नॉन वेज समोसे बेच सकते हैं। मैं यहां पर आपको यह नहीं कह रहा हूं कि आपको पूरा रेस्टोरेंट खोलना है और दस तरीके के प्रोडक्ट रखने हैं, नहीं, आपको सिर्फ और सिर्फ समोसे रखने हैं, वो भी अलग-अलग वैरायटी के, अलग-अलग टेस्ट के, अलग-अलग तरीके के। वो मैं आपको सारे बताऊंगा मेन्यू में किस किस तरीके के वेज में आप कौन से समोसे रख सकते हैं। दस तरीके के समोसे मैं आपको बताने वाला हूं वेज में और नॉन वेज में। सो आपका ये बहुत बड़ा मेन्यू बन जाता है। सिर्फ समोसे में दस तरीके के वेज समोसे, दस तरीके के नॉन वेज समोसे बेचकर आप अच्छा पैसा कमा सकते हो और दूर दूर तक जब भी किसी को समोसे की याद आएगा तो आपका नाम सबसे पहले आएगा। सो अलग अलग तरीके आप छोटे से स्टॉल से कैसे करेंगे, आप एक दुकान लेकर कैसे कर सकते हैं, और कैसे जो बड़ी बड़ी समोसे की कंपनी है जैसे कि samosa junction हो गया, samosa express हो गया, samosa tapri हो गया, samosa party हो गया, इस तरीके की कुछ कंपनीज हैं जो ऑलरेडी इंडियन मार्केट में अच्छा काम कर रही हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप भी समोसे के बिजनेस में अपनी एक कंपनी बना सकते हैं, samosa king के नाम से, समोसा हब के नाम से, समोसा स्पॉट के नाम से, समोसा वमोसा के नाम से, बहुत सारी तरीके के नाम हैं। आपको करना सिर्फ इतना है कि एक समोसे में ही बहुत सारी वैरायटी देनी है। सो फटाफट चलते हैं वीडियो के अंदर। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप स्टॉल से शुरू करते हैं सो आपको क्या अलग करना है, कैसे आपको समोसे की एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट रखनी है जहां पर बनेंगे, और आप एक ही सिटी में चार कार्ट लगा दो, चारों में सप्लाई करो और बेचना शुरू। सिंपल सा काम। मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा। चलते हैं फटाफट वीडियो के अंदर, सारी बातों को डिटेल में कवर करते हैं। अगर आप किसी अच्छे बिजनेस की तलाश में और आप चाहते हैं कि कोई ऐसा बिजनेस करें जो इंडिया में बहुत तेजी से चल जाए, डे वन से आपको अच्छी सेल मिले, सो खाने के बिजनेस से अच्छा कोई बिजनेस नहीं होता। सो फटाफट चलते हैं वीडियो के अंदर, सारी बातों को डिटेल में कवर करते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े और इस बिजनेस की सारी जानकारी आपको दूं। सबसे पहले बात करता हूं कि समोसे आपको रखने कौन कौन सी वैरायटी के हैं। देखो, अगर आप वेज समोसे की बात करो तो वेज में आप रेगुलर समोसा रख सकते हो जिसमें आप आलू डाल के बनाएंगे। इसके अलावा आपका मैक्रोनी समोसा आ गया, मैगी समोसा आ गया, पनोर, पनीर समोसा आ गया, पिज्जा समोसा आ गया जिसमें आप मोज़रेला चीज़ और कॉर्न डालेंगे। इसके अलावा आपका मिक्स वेज समोसा आ गया जिसमें आपकी वेजीज डलेंगी, बीन्स डलेंगी। इसके अलावा कॉर्न एंड चीज़ समोसा आ गया। इसके अलावा आपका अचारी पनीर समोसा आ गया, मावा समोसा जो आपका मीठा आ जाएगा, और चॉकलेट समोसा जो आपका अगेन मीठा आ जाएगा। सो आपका डेजर्ट में मावा समोसा और चॉकलेट समोसा भी आ जाएगा, जो कि नॉनवेज खाने के बाद भी लोग खा सकते हैं। क्योंकि देखो, जो मोमोज की कंपनीज है ना, वो मोमोज के बिजनेस में डेजर्ट में भी मोमोज ही रखते हैं, चॉकलेट मोमोज। वो ऐसा नहीं आइसक्रीम सर्व कर रहे हैं। तो आपका स्पेशलाइज्ड बिजनेस है समोसे को लेकर, तो आपको डेजर्ट भी समोसे में ही रखना है। तो चॉकलेट समोसा और आपका मावा समोसा जिसमें आप खोया डालेंगे और ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो इस तरीके से बनता है और मैंने खाया है, आपने भी हो सकता है खाया होगा। सो, इसमें से जितने समोसे की कैटेगरी, जितनी वैरायटी मैंने आपको बताई है, इनमें से मैक्सिमम को मैं ट्राई कर चुका हूं, बट कुछ एक समोसे ऐसे हैं जो मैंने आपको फ्लेवर बताए जो कहीं नहीं मिलते हैं आज भी। सो, आप वो कर सकते हैं। और इसके अलावा आपके दिमाग में, आपके लोकल में कोई ऐसा चीज़ हो जो आप रख सकते हैं, इनोवेट इनोवेट कर सकते हैं, इन्वेंट कर सकते हैं, कोई ऐसा टेस्ट, तो वो भी आप एड ऑन कर सकते हैं। तो 10 तो ये हो गए जो कि मैंने आपको बता दी हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं नॉनवेज में, तो आप नॉनवेज में रख सकते हैं egg samosa, egg cheese samosa, chicken samosa, butter chicken samosa, cheese chicken samosa, chilli chicken samosa, mutton samosa और मटन चीज समोसा। इसके अलावा दोस्तों आप समोसा चाट रख सकते हैं और साथ ही में छोले समोसे भी सर्व कर सकते हैं। समोसे चाट में जैसे आलू की टिक्की बनती है, ऐसे समोसे की आपने चाट बना देनी है, प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, चटनी, दही, ये सब डाल के। और छोले समोसे तो आपको पता ही आपने खाए होंगे। सो इस तरीके से ये पूरा मेन्यू आपका रेडी है। इसमें आपको और कुछ भी ऐड नहीं करना। इसमें आप सिर्फ क्या ऐड कर सकते हैं, शेक्स हो गए, मॉकटेल्स हो गए, ड्रिंक्स हो गई। इसके अलावा छोटी मोटी चीजें आप और ऐड कर सकते हैं और आपको स्पेशलाइज्ड समोसे पे ही काम करना है। और बहुत तरीके के, देखो 18-20 तरीके के ये मैंने वैरायटी आपको बता दी। धीरे धीरे आप अपनी वैरायटी को बढ़ा सकते हैं जब लोगों की डिमांड आ रही है या लोग आपको बता रहे हैं भैया इस तरीके का समोसा भी होना चाहिए, आप रखो। अब यहां पर आपको करना क्या है, देखो 5 से 8 फ्लेवर आप चाय में भी रख सकते हो। जैसे कि मैं आप लोग आपको हमेशा बताता हूँ, चाय भी बहुत ज़्यादा चलती है और अगर कोई आपकी समोसे की दुकान में आया तो चाय और कोल्ड ड्रिंक तो चलेगी चलेगी। तो 8-10 वैरायटी चाय में भी रख दो और बहुत सारे फ्लेवर वाली चाय मैंने आपको बताई है, पान टी, रोज़ टी, इलायची टी, बहुत सारी। तो उनमें से आप कोई भी कंपनी से फ्लेवर लेकर आप चाय भी रख सकते हो। मैं यहाँ पर नॉन franchise बात कर रहा हूँ, बिना franchise लिए। तो आपको खुद की कंपनी बनानी है, आपको किसी की franchise नहीं लेनी है। franchise में क्या है, आपको हाई इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, उनके रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा, कोई इनोवेशन आप नहीं कर सकते, कोई चेंजेस बिजनेस में आप नहीं कर सकते। किसी एक फ्रेंचाइजर ने अगर कोई गलती करी या किसी एक franchise आउटलेट ने कोई गलती करी, उसका इंपैक्ट डायरेक्टली आपको भी देखने को मिलेगा। अब एमबीए चाय वाला का जब नाम थोड़ा सा खराब होने लगा, देखो बिजनेस में अप एंड डाउन तो चलते हैं, बट उसके franchise आउटलेट्स पे भी इफेक्ट पड़ने लगा, लोगों ने जाना कम किया। ऐसा बहुत सारी चीज़ें होती है जहां पर नाम खराब होने लगता है एक किसी की गलती से, तो सारे franchise आउटलेट्स पे इंपैक्ट पड़ता है। सो इसीलिए आपको खुद का बिजनेस करना है, खुद की कंपनी बनानी है। franchise बिजनेस के कुछ बेनिफिट्स भी होते हैं और कुछ मुश्किलें भी होती हैं, तो दोनों को आपको कंसीडर करना चाहिए। और बिना franchise करने के फायदे ज़्यादा होते हैं मेरे हिसाब से, तो आप अपने हिसाब से देख लो कि आपको किस तरीके से करना है। आपको समोसे का बिजनेस करने के लिए कंपनीज भी मिल जाएंगी मार्केट में, ऑलरेडी जो चल रही है franchise भी दे रही है, लाखों लाखों की franchise है, तीस तीस लाख की franchise है। तो आप समझ लो 30 लाख 40 लाख रुपए खर्च करना वर्थ इट है या नहीं। अगर आपको लगता है नहीं तो फिर आप बड़े आराम से खुद से भी कर सकते हैं। थोड़ा सा मेहनत, थोड़ा सा स्ट्रगल आपको 3 से 4 महीने करना पड़ेगा और धीरे धीरे आपका काम ऑन ट्रैक आ जाएगा। यहां पर दोस्तों आपको करना क्या है, देखो अगर मैं बात करूं मेकिंग की, तो मेकिंग बहुत सिंपल है। अगर आप खुद से बनाना जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको नहीं आता तो आप सीख भी सकते हैं। और इंडिया में हमारे जो लोग हैं, हमारे जो आप जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, मुझे पता है बहुत शार्प माइंडेड हो गए और अगर आप अपनी पे आ जाओ तो आप बड़े आराम से बनाना सीख सकते हो। मेरा खुद का एक फ्रेंड है जिन्होंने, जिसने मोमोज यूट्यूब पे वीडियोस देख देख कर सीख लिए और आज की डेट में उसके मोमोज बहुत ज़्यादा फेमस है, हर कोई उसके मोमोज ट्राई करना चाहता है। तो आप भी बना बना कर सीख सकते हैं अपने घर में। अब समोसा बनाने के लिए आपको बहुत पैसे तो खर्च करने नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी मशीन तो लेनी नहीं है। आपको क्या लाना है, मैदा लाना है, अजवाइन लानी है, नमक लाना है, रॉ मटेरियल लाना है, बेलन से बेलना है, काटना है, समोसा भरना है और फ्राई करना है और ट्राई करना है। इतना काम आपके अपने घर से नहीं कर सकते। आपको लाखों की कोई मशीन नहीं लेनी। जब आपको लाखों करोड़ों रुपए नहीं लगाने तो फिर आपको प्रैक्टिस करने में क्या दिक्कत है? नहीं आपको बिजनेस करना कोई दिक्कत नहीं है, आप एटलीस्ट सीख लो, अपने अंदर एक हुनर ले आओ, आपको आना चाहिए, राइट। तो आप ये सीख सकते हो। और अगर आप नहीं सीखना चाहते, आप शेफ रखना चाहते हो तो शेफ भी आप हायर कर सकते हो। पहले बात करते हैं कार्ट में अगर आप करना चाहते हो तो आपको जैसे नॉर्मल कार्ट आज तक लोग खोलते हैं ऐसा नहीं खोलना कि आपने एक ठेला लगा लिया और समोसे बेचना शुरू कर दिया। नहीं, आपको क्या करना है, आपको अपने घर को एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बना लेना है। ध्यान से समझना क्या कहना चाहता हूं। आपको अपने घर को एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाना है जहां पर आपने एक शेफ को रखा, आपने उसको बुला लिया सुबेरे, आपको उसको परमानेंट जॉब पे रखना ही नहीं है। देखो फ्राई कोई भी कर सकता है, फ्राई आपके समोसों को बारहवीं पास करा हुआ बच्चा भी कर सकता है जो समोसे बने हुए हैं। और इस बिजनेस को आप फ्रेंचाइजीज पर बड़े आराम से कन्वर्ट कर पाएंगे क्योंकि समोसे को आप फ्रोजन कर सकते हैं बड़े आराम से। अब सुनो पहले क्या करना है। आपने एक अपने घर को मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाया, आपने बोल दिया कि भैया आप आ जाना, एक कोक आपने रख लिया और उसके साथ एक हेल्पर आपने रख लिया, वो आएगा सुबह समोसे बना देगा। अब एक ही जगह से आपके तीन या चार ठेले चलने वाले हैं पूरी सिटी में। अब आपने ये पूरी वैरायटी उसको बता दी कि भैया ये ये वैरायटी के समोसे बनाने। अब जो शेफ है ना उसको अगर ये नहीं भी आते होंगे तब भी वो बना लेगा। देखो उसको पनीर बनाना आता है, उसको मैक्रोनी बनाना आती है, उसको नूडल बनाना आती है। सो नूडल्स के समोसे, मैक्रोनी के समोसे, पनीर के समोसे, मैगी बनाकर मैगी के समोसे, ये सब वो बना लेगा। और नहीं भी बना सकता तो शेफ है उसको अडॉप्ट करना, उसको ये समझना और उसको ये सीखना बड़ा आसान हो जाएगा। दो तीन दिन की प्रैक्टिस के बाद वो कर लेगा। तो आपने अपने घर पे उसको बुलाया और आपने आराम से सारे समोसे बना लिए और उसको एक सिंगल फ्राई कर लिया। सिंगल फ्राई करने के बाद आपने क्या करा, अपनी सिटी में जहां पर ठेले लगते हैं, तीन जगह जहां पर फूड बिजनेस चलता हो वहां पर आपने तीन स्टॉल लगवाने और तीन लड़के हायर करने हैं। और उसके बाद उनको क्या करना है, उनको ये स्टॉक वहां प्रोवाइड कर देना है। समोसे आपने गिन के उनको दे दिए। देखो और भी बहुत सारे तरीके होते हैं, आपने पॉज मशीन लगा दी, आपने बिलिंग मशीन लगा दी, लेकिन उसके लिए आपको दो स्टाफ रखने पड़ेंगे। बट फिर भी आप क्या कर सकते हो, स्टार्टिंग में इनिशियल स्टेज में आपने क्या करना है, एक वाईफाई कैमरा लगा दिया ठेले में और आपने उसको एक पॉज मशीन दे देनी है, या नहीं भी देते तो आप कैमरा लगा दो। और उसके बाद आपने उसको स्टॉक प्रोवाइड कर दिया, समोसे प्रोवाइड कर दिए, चटनी वटनी सब कुछ कुक ने बना दिया। आपने तीनों ठेले पर आपका काम क्या है, या आप किसी एक ऐसे बंदे को रख लो जो एज अ मैनेजर का काम कर ले। ठेले में भी लोग अच्छा पैसा कमा रहे हैं। आप ये मत सोचना कि मैं जब दस लाख, तीस लाख, बीस लाख रुपए लगाकर जब दुकान खोलूंगा तभी कमाई होती है। नहीं भाई, जो रोड के किनारे ठेले वाले खड़े हैं ना, वो भी बहुत अच्छा पैसा कमाते हैं, बशर्ते उनका ठेला चलना चाहिए। तो उसके लिए आपने क्या करा, स्टॉक को उनके ठेले पर पहुंचाया, तीनों के ठेले पर, और उनको सारी चीज समझा दी। दो दिन की ट्रेनिंग देने के बाद वो काम कर लेंगे। उनको क्या करना है, फ्राई करे हुए समोसे को एक बार डीप फ्राई करना है और वो अच्छे क्रिस्प हो जाते हैं। जब भी मैदे की चीज बनती है उसको आप जब सिंगल फ्राई करते हैं हल्का सा, वो रहेंगे कच्चे ही रहेंगे, बस एक बार सिंगल फ्राई कर दिया आपने, उसका डीप फ्राई जैसे ही होगा वो तो फटाफट कुक हो जाएगा और क्रिस्पीनेस बढ़ जाती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। सो ये काम कोई भी आपका लड़का जो दो दिन की ट्रेनिंग लेने के बाद कर पाएगा, आपके एक ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से तीन स्टॉल चलने लग जाएंगे। तीन स्टॉल की सेल आपकी आ रही है, आप बीच बीच में तीनों स्टॉल्स पे घूमते रहो और आपका काम ये बड़े आराम से चलेगा। आपको कुछ नहीं करना, शेफ ने वहां पर बना दिए, शेफ को करना कुछ नहीं है। तीन लोग आपने रख लिए, तीनों लोग बेच रहे हैं, तीनों तीनों ठेले से आपके पास पैसे आने लग गए। जब आपका काम अच्छे से चलने लग जाए, अब बात करते हैं दुकान की। फिर आप एक शॉप लेकर एक रेस्टोरेंट या कैफे की तरह खोल सकते हैं और समोसे के बिजनेस को एक्सपैंड कर सकते हैं। एक दुकान से फिर आप दस दुकानें भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बता दिया इन समोसों को फ्रोजन करके आप किसी भी अपनी शॉप पर भेज सकते हैं। छोले आपने बना लिए, छोले का आपने प्रोसेस बना लिया और उस उस प्रोसेस को फॉलो करके कोई भी छोले बना लेगा और इस तरीके से आप जो चटनी है और दही है वो सब आपका बन जाएगा। तो सिंपल है, मैं आपको ये नहीं कहना चाहता, देखो फूड बिजनेस वो नहीं चल पाते जहां पर एक स्टैंडर्ड प्रोसेस को फॉलो नहीं किया जाता। देखो समोसे तो आपके एक तरीके से बन रहे हैं तो आपके हर आउटलेट में सेम टेस्ट आएगा, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाती है। सो इसलिए आप इसको बड़े आराम से मल्टीपल यूनिट्स में कन्वर्ट कर पाएंगे। जहां पर सेम टेस्ट नहीं आ पाता, जहां पर प्रोसेस के थ्रू काम नहीं होता, वहां पर फूड बिजनेस में दिक्कत आती है। अब यहां पर छोटी छोटी मशीन्स आपको लेनी पड़ती है जब आपका काम बड़ा हो रहा है। देखो स्टार्टिंग में तो आप कम से शुरू कर रहे हो तो कम से आप बिना मशीन्स के भी कर सकते हैं, और इस बिजनेस को जब आप एक्सपैंड कर रहे हैं बड़े लेवल पे तो फिर आपको छोटी छोटी मशीनें मिल जाएंगी। आपको आलू छीलने वाली मशीन मिल जाएगी, आपको आलू बॉईल करने वाली मशीन मिल जाएगी, आपको मैदा गूंदने वाली मशीन मिल जाएगी, आपको मैदे से समोसे की पत्ती बेलने वाली मशीन मिल जाएगी, आपको सारी मशीनें मिल जाएंगी। सो ये आप सारी मशीनें ले लो। जो समोसे बेलने वाली मशीन है, जो आटा गूंदने वाली मशीन है, मैदा गूंदने वाली मशीन है, ये समोसा बेलने वाली मशीन की बात करूँ तो पैंतीस हज़ार से लेकर पचपन हज़ार के बीच में आपको ये मशीन मिल जाएगी। छोटी मशीन आती है, बड़े आराम से आप उसको काउंटर पे लगा सकते हैं। अगर मैं बात करूँ मैदा गूंदने वाली मशीन की तो ये बारह हज़ार से लेकर बीस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगी और कोई बड़ी मशीन आपको लेने की जरूरत नहीं। ये दो मशीन आप जरूर ले लो क्योंकि ये आपके काम को बहुत आसान कर देंगी। इसके अलावा आपको रॉ मटेरियल लेना होगा और साथ ही में जोमैटो और स्विगी पे ज़रूर लॉगिन कर लो, टाई अप कर लो और वहां से ऑनलाइन भी आप बेचना शुरू कर दो। साथ ही में दोस्तों अगर मैं बात करूं लाइसेंस की तो यहाँ पर आपको बहुत बड़े बड़े कोई लाइसेंस लेने नहीं पड़ते। आप अपने ब्रांड को रजिस्टर करवा लो, आप ट्रेडमार्क ले लो, ट्रेड और अपना लोगो रजिस्टर करवा लो और साथ में आप एक एफ एस एस I licence ले लो, that is food safety standards authority of India का लाइसेंस। ये तीन चार चीज़ें आप कर लो, आपके बिजनेस में कोई आपका हाथ नहीं पकड़ पाएगा, कोई आप पे पॉइंट आउट नहीं कर पाएगा कोई भी चीज़। तो ये चीज़ें आप, आप ले लो। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कुछ और रिक्वायरमेंट्स की तो आपको रॉ मटेरियल लेना पड़ेगा और अगर आप दुकान लेकर कर रहे हैं तो आपको दुकान की लाइटनिंग पे शेफ हायर करना पड़ेगा एक, मतलब दुकान पे शेफ नहीं तो आप बारहवीं पास करा हुआ कोई लड़का रख लो जो कि एक सिंपल ट्रेनिंग के बाद आपकी दुकान को चला पाए, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट आपकी कहीं और है, समोसे वहां से बनकर आ रहे हैं तो वो सर्व कर सकता है कोई भी। उसके अलावा आपको एक बिलिंग काउंटर चाहिए होगा जो एक और एक बिलिंग के लिए एम्प्लॉय चाहिए होगा कैशियर, और साथ में आपको सर्व करने के लिए एक लड़का चाहिए होगा। अगर आप सेल्फ सर्व ले सकते हैं तो काउंटर से कस्टमर्स खुद ले जाएंगे। सिर्फ इतना सा काम आपको करना है और आपका ये काम चल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों जब आपने नया धंधा खोला है तो आप दो समोसों के साथ एक चाय फ्री कर दो पहले दिन।
तो ये बहुत ज़रूरी होता है और आपको मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज को फॉलो करना ही होता है। इसके अलावा मैं एक चीज़ आपको बता दूं, आपने देखा होगा कोई भी बिजनेस में आ रहा है आजकल तो वो सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव है, चाहे वो बीटेक पानीपुरी ले लो, चाहे आप एम बी ए चाय वाला ले लो, चाहे सुट्टा बार ले लो। छोटे से धंधा शुरू किया था, मार्केटिंग अच्छी थी, कम्युनिकेशन अच्छा था, इंस्टाग्राम यूट्यूब इनके मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज अच्छी थी, तो आज एक बड़ा धंधा बना पाए हैं। सो आप जब समोसे के बिजनेस में हो, आप इंस्टाग्राम पेज, यूट्यूब चैनल बनाओ, छोटी छोटी वीडियोज़ डालो और अलग अलग रेसिपीज़ को छोटी छोटी शॉर्ट वीडियोस डालते रहो। मतलब आप अपनी सोशल मीडिया प्रेजेंस क्रिएट कर लो ताकि लोग आपके बारे में जानने लगे कि अरे भाई बीस तरीके के समोसे मिलते हैं, चलो लोग दूर दूर से ट्राई करने आते हैं। तो ये काम आपको करना होता है। इसके अलावा आपको भट्टी लेनी पड़ती है ताकि आप समोसों को फ्राई कर पाएँ बड़े आराम से। और साथ में जब आप मतलब आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वहाँ पर आपको बड़ी भट्टी रखनी है दो, और जो आपका स्टॉल लग रहे हैं, जो आपकी शॉप है वहाँ पर आप छोटी भट्टी रख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस बिजनेस को प्रोफेशनल तरीके से दुकान लेकर ही करना चाहते हो, स्टैंडर्ड से काम करना चाहते हो, सो आपको एक अच्छी लोकेशन पे दुकान लेनी है जहां पर फुटफॉल हो, शाम को लोग घूमने आते हो, फास्ट फूड ट्राई करते हो, तो वहां पर आप दुकान ले लो। और दुकान में दोस्तों आपको जो शेफ रखना है, जो हेल्पर रखना है, जो वेटर रखना है, उनकी एक ड्रेस रखो, आपका लोगो यहाँ पर बना होना चाहिए आपके, और बैक साइड में आपके जो शॉप है उसका नाम लिखा होना चाहिए, samosa tapri या समोसा हब, samosa king, जो भी आप रखते हो आ, किसी ब्रांड से जो अलग हो, और अपना लोगो और अपना ब्रांड नेम रजिस्टर करवा लो, एफएसएसआई लाइसेंस ले लो और ड्रेस बनाकर ड्रेस में आप सारी चीज़ें मेंशन कर दो। मतलब दिखना चाहिए कि आपकी एक प्रोफेशनल दुकान है। इसके अलावा दोस्तों आपको जो जो आप ड्रेस बनाते हो उसको हाफ स्लीव रखना, फुल स्लीव्स में कपड़े गंदे होते हैं, वो ऐसे फोल्ड करते हैं तो गंदा लगता है, मैसी लुक आता है, तो इसलिए हाफ, जब भी Food Business की बात करते हैं ना तो देखना मैक्सिमम शेफ की, अच्छे शेफ जो होते हैं उनकी हाफ होती है स्लीव्स, तो हाफ स्लीव वाली ड्रेस बनवाओ। इसके अलावा आपको डीप फ्रीजर लेना पड़ेगा, सीसीटीवी कैमरा आपको लगाना पड़ेगा और एक बिलिंग सॉफ्टवेयर लेना पड़ेगा जो कि बारह से पंद्रह हज़ार में आपको मिल जाएगा, वाईफाई प्रिंटर वाला, तो वो आप ले सकते हो। ये कुछ एक चीज़ें होती हैं जो आपको एक्स्ट्रा लेनी पड़ेंगी अगर आप दुकान लेकर करते हो। और दुकान लेकर करने में आपका थोड़ा सा खर्चा होगा। अगर आप नए हो और आप, आप, आप यंग हो और आपके पास बजट कम है तो आप, आप हिम्मत रखो फिर और आप कम से शुरू करो। और कम से शुरू करने पर बिल्कुल भी ये नहीं होता कि आपका धंधा नहीं चलेगा। मैंने हमेशा कहा है always think big but start from small. ये अपने जहन में बिठा लो और कोई भी बड़ा बिजनेस उठा के देख लो, वो छोटे से ही शुरू हुआ था। तो जो लोग आपसे ये कहते हैं ना कि अगर तेरे को धंधा करना है तो तेरे को बीस लाख चाहिए, तीस लाख चाहिए, वो सरासर झूठ बोल रहे हैं, वो बिल्कुल गलत कह रहे हैं। वो आपको सिर्फ डिमोटिवेट करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि आप कभी भी अमीर ना बन पाओ और आप कभी भी अपनी ज़िंदगी में सक्सेस ना पालो। तो इसलिए उन लोगों की बातें मत सुनो, आप बस हिम्मत रखो और आपके अंदर वो जुनून होना चाहिए कि मैं जो करूंगा छोटे से करूंगा और उसको बहुत बड़ा करूंगा। So always think big but start from small. छोटे से करो लेकिन आपका जो विजन है ना वो बहुत बड़ा होना चाहिए। आपका ये विजन होना है कि बनाऊंगा एक दिन बहुत बड़ी कंपनी, और छोटे से शुरू कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। सो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe जरूर करिएगा। और अगर आपको ये बिजनेस वीडियो पसंद आया है तो मैं आपसे सिर्फ इतना कहूँगा कि आप ट्राई करना शुरू करो, घर से बनाना शुरू करो। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हस्बैंड वाइफ है, इनकम कम होती है, खर्चे ज़्यादा हैं और वो कुछ करना चाहते हैं, वाइफ भी बोलती है उनकी कि कुछ करते हैं, तो आप अपनी वाइफ को बोलो कि यार ये बनाकर देखो, ट्राई करो, दस तरीके के समोसे बनाकर देखो। नहीं आपको दुकान खोलनी, नहीं आपको ठेला खोलना, आप जोमैटो पे, स्विगी पे ऑनलाइन बस बेचना शुरू कर दो। एक शॉप बना लो विजुअल और जोमेटो पे अपना नाम के साथ में लॉगिन करवा दो। रजिस्ट्रेशन के बाद आपने 20 तरीके के समोसे उसमें डाल दिए, देखो आपको कैसे ऑर्डर मिलने लगेंगे। जब आपको ऑर्डर मिलने लगेंगे आपका मोटिवेशन बढ़ जाएगा, फिर आप ऑफलाइन भी अपनी दुकान खोल सकते हो। सो बहुत सारे तरीके हैं, करना आपको है, जैसे आपको समझ में आए आप कर सकते हैं। अगर आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन हो प्लीज़ आप कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, मैं उसका रिप्लाई करने की जल्द से जल्द कोशिश करूंगा। मिलते हैं दोस्तों अगली एक प्रॉफिटेबल बिजनेस वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।